एक्शन में बीएसपी अधिक्ष मायवती विपक्ष से अलग बहन जी का चुनावी प्लान ये तस्वीरे देश की राजधानी दिली से आई हैं आज दिली में बसपा कार्याले में बसपा अधिक्ष मायवती ने बड़ी बैठक की मायवती ने पार्टी नीताओं के साथ अहम बैठक करते हुए चुनावी रणनीती बनाई विपक्ष अपनी अलग बैठक के कर रहा है और मोधी को चुनोती देने की कोशिश कर रहा है लेकिन विपक्ष ने मायवती से दूरी बना रखी है ऐसे में बसपाद देक्ष मायवती खुद अपने दम पर चुनावी तयारियों को तेज कर रही है मायवती ने आज चंडीगर, हरियाना और पंजाब के स्टेट, जिला और असेंबली लेवल के तमाम पदादिकारियों के साथ रिवीवीटिंग करते हुए मायवती ने कहा कि संगठन में कम्यों को दूर करके पार्टी के जनाधार को सर्वसमाज में तेजी से बढ़ाने की जरूरत है मायवती ने कहा कि जिस तरह से मोधी राज में हालाद भी काबू होते जा रहे हैं ऐसे में मुम्किन है कि 2024 के लोकसभा चुनाव के समय कई और राजों में भी विधान सभा चुनाव एक साथ करा लिये जाएं ऐसे में मायवती ने पार्टी नेताओं को अपनी तैयारी मुकमल रखने की सक्त हिदायत दी है हर्याना पर खास ध्यान देते हुए मायवती ने संगठन में भी बदलाव किये और हर्याना में BSP की नई टीम का गठन किया प्रेस रिलीज के मुताबिक मायवती ने अच्छे कैंडिडेट्स को चुनाव लड़ाने और पार्टी से जोडने की नसिहत दी है मायवती ने कहा हर्याना रज्य पार्टी युनिट पार्टी संगठन में यूपी के पैटरन पर कर्मत और जुझारू युवाओं को मिशनरी बना कर उन्हें आगे बढ़ाने का प्रयास करे मायवती ने हर्याना के लोगों से अपील की कि उन्हें सूबे में बस्पा की सरकार को एक बार जरूर आजमाना चाहिए मायवती ने कहा हर्याना ने दूसरी पार्टियों का जाती वादी खेल बहुत देख और सहन कर लिया और अब यहां के सर्वसमाज के लोगों को बाबा साहिब डुक्टर अमबेटकर की और नियाई पार्टी को सरकार बनाने का मोका दे कर जरूर आजमाना चाहिए ताकि खास कर करोडों दबे कुछले गरीब शर्मिक और किसान समाज को उनका कानूनी हक सही तरीके से मिल सके और वो अपने पैरों पर खड़े हो सके हर्याना में बसपा की नई तीम को अहम जिम्यदारी मिली है हर्याना के अलावा ये मीटिंग पंजाब के लिहाद से भी बेहद एम रही क्योंकि सियासी गल्यारों में इस बात की चर्चा है कि पंजाब में बीजेपी और शिरोमनी अकाली दल फिर से हाथ मिला सकते हैं पिछले विधनसबा चुनाव में बसपा और अकाली दल ने साथ मिलकर चुनाव लड़ा था ऐसे में अगर बीजेपी और अकाली दल फिर से साथ आ जाते हैं तो बसपा को इसका तोड निकालना होगा मायवती ने मोधी सरकार पर निशाना साथते हुई ये भी कहा कि जनता से जुड़े जरूरी मुद्दों से ध्यान बटकाने के लिए मोधी सरकार युनिफॉर्म सिविल कोर्ड और संपरदाइकता को हवा देती रहती है उन्होंने पार्टी नेताओं से चुनाव के लिए तैयार रहने को कहा है मायवती पिछले कुछ वक्त से लगादार मीटिंग कर रही है उनकी सकरेता को देखते हुए कयास लगाय जा रहे हैं कि वो जल्द ही कुछ बड़े ऐलान भी कर सकती है इस रिपोर्ट पर आपकी क्या राय है कमेंट के जलिया आप अपनी राय हम तक पुछा सकते हैं वीडियो को शेर करें और चैनल को सब्सकाइब करना ना पुले वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी से अपील साथियो अगर आपको The Newsweek का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि अम यू ही अमबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR को स्कैन करें और Newsweek Foundation के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जरिये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID Newsweek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsweek Foundation अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640 IFSC कोड है YES B000-0-235 बैंक का नाम YES Bank है और ब्रांच है नहरू पैलेस दिली आप डोनेशन के अवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाटसेप करें